कोतवाली नगर शेत्र के डाक बंगलिया स्थित मेडिकल कॉलेज में एक बड़ा हाथसा होते होते बच गया जहां लिफ्ट के सहरे ग्राउंड फ्लोर पर आ रही लिफ्ट अचानक खराब हो गई लिफ्ट में दो छोटे बच्चे अचानक फस गए जानकारी के अनुसार लिफ्ट में बच्चे करीब आधे घंटे तक फसे रहे और इस दौरान परिजनों ने उन्हें बाहर निकालने के लिए मेडिकल कॉलेज प्रबंदन और एटा जिले के जिला अधिकारी प्रेम रंजन सिंग से मदद मांगी परिजनों ने कॉलेज प्रबंदन पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए कहा कि उनके बच्चों को बाहर निकालने में देरी की गई स्थिती बिगडते देख परिजनों ने जिला अधिकारी प्रेम रंजन सिंग से फोन पर मदद की गुहार लगा करता हूं बहन को देखने आया था तो बच्चों को लेने आया था ठीक है बच्चे हमारे दोनों हमसे पहले निकलाए उलगवग लिप्ट के अंदर आदा गंटे से जादा हसे रहे फिफ्ट फ्लोर से मैं ग्रांद फ्लोर पे आ रही थी और अचानक से लिफ्ट अचानक से